तो दूसर आज हम बात करने वाले हैं completely new loan application के बारे में और वीडियो को बिल्कुल पिस्किप करके नहीं देखी का जाने है कि क्या eligibility होनी चाहिए इस application के अंदर में loan apply करने के लिए और actual में कितने दिनों का loans provide कराने वाले loan application है अभी के दोरान जैसे का आप सभी लोग जानते हैं कि new loan application फिलाल काफी आ चुके है फ्लेशर को पर तो चलिए आज हम review करने वाले हैं और खासकर से application के अंदर loan apply करके भी देखने वाले हैं कि किस तरस application वर करती है क्या documentation लगती है दोस्तों मैं हुमीत और आप देखरें टेकन online solution में आपका स्वागत करते हैं चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों फाइल आज के mobile phone के screen पर तो आप से request करूँगा सुरु से लेकर आन तेक्स लिए को देखे उसके बाद लोन स्किल अपलाई करेगा दोस्तों ये वीडियो जो बनाई जा रही है सास्क्राइबर बेस को पर वीडियो बनाई जा रही है आज हम जिस application का review करने वाले हैं ये है loan cube जो कि बिलकुन new application होने वाली है यहाँ पर आपको बताई जाते हैं कि minimum 91 दिनों से लेकर 730 दिनों का समय दिया जाता है जो कि जो भी अभी फ्लाल इस तरह का application जो आ रहे हैं ऐसा कुछ भी rules फॉलो नहीं कर रहे हैं जो हैं आपर बताई हैं कि 91 दिनों से लेकर 730 दिनों का समय हम देंगे हलाकि खेर ये अलग बात है 3 लाग रुपता का loan देने के दावा करती है जो भी आपका interest charge लगेगा monthly 1% से लेकर 2.9% तक monthly charge करी जा सकती है processing fee के बात करते हैं आपका 2% से लेकर 3.3% तक charge करी जा सकती है खेर ये अलग बात है अभी हम सारा कुछ आपर देखेंगे इस application को इस टॉल करके देखेंगे क्या document लगती है और क्या eligibility होनी चाहिए बात करें दोस्तों है पर eligibility के बारे में तो ऐसे में जॉन लिजिए कि आपका भारत का नागरिक होना जरूरी है आपकी उम्र 20 साल से लेकर 56 साल के बिच होनी चाहिए monthly income का source होना चाहिए अब दोस्तों सवाल होगा मन में कि भाई application के उपर हम किस तरह से loan apply करेंगे किस तरह से form fill up करेंगे वह सारे कुछ हम देखेंगे उससे पहले आपको information के लिए बता दूँ अगर आप इस application के अंदर में loan apply करते हैं किस तरह कोई problem आ रही है तो इनके email के जरी से support या फिर help ले कि अक्चुल में किस तरह का interface देखने को मिलता है किस तरह से loan provide कराती है सारा कुछ आप इस वीडियो में देखने वाले हैं हलाकि आपर कहीं भी mention नहीं करेंगे कि किस NBFC के जरी से loan funding करते हैं चलिए application को इस तरह को दिखाते हैं कि किस तरह का application यह वर करती है दोस्तों मेरे phone application install हो चुका है और मैंने यहापर कुछ इस तरह से open कर लिया है सबसे पहले हैं आपर अपना mobile number देंगे और निचे से continue कर लेंगे उस नबर पर OTP code आएगी OTP code फिलप करेंगे और login password बनाएंगे और निचे से submit कर लेंगे दोस्तों यहापर ध्यान देजगा आपको कुछ permission भी देना होगा इस सारे चीजों के लिए permission देने से पहले terms of service and privacy policy एक बार अच्छे से rate करेंगे अगर आपको अच्छा लगता है समत है समझ हो चुकी है तो उसके बाद यह आप okay let's go वाले बटन के उपर क्लिक करेंगे और अलग अप्लिकेशन के नाम से आपको यहाँ पर लोन अपलाई करने के लिए कहजार है और सारे लोन अप्लिकेशन अलग अलग नाम से आपको देखने को मिलेंगे और सेम एमाउंट आपको देखने को मिलेगा सारे अप्लिकेशन के अंदर में 5000 का लोन आपको देखने को मि एसे में अपको बात करें तो आपके पास अधार कार्ट, पैन कार्ट होनी चाहिए अपकी उमर 18 स्वाल से उपर होनी चाहिए इनकम का सवर्स होनी चाहिए ऐसे में यह सारे फीचर सेम आपको हर एक अप्लिकेशन के अंदर में देखने को मिल जाएगा यहाँ पर आपको 18 प्लस आपकी उम्र होनी चाहिए अधार पैन के स्वाथिय अप्लिकेशन वर्ग करेगी यहाँ पर कोई सीगल का कोई मैटर नहीं है आपको 100% लोन मिल जाएगे लेकिन इस तरह के लोन अप्लिकेशन को पर बिल्कुल भी लोन अप्लाई नहीं करेगा ऐसे में आपको देख सकते हैं अधार काट का फ्रंट कोपी बैक कोपी अप्लोड करना होता है और आपको यहाँ पर सैल्फी दे देनी होती है इससे के बिहाँ पर आपके सारे यहाँ पर फॉर्म फिलप कम्प्लीट कर सकते हैं वेरिफिकेशन कम्प्लीट कर सकते हैं अडेंटी सर्टिफिकेशन, बेसिक इंफोर्मेशन और परसनल इंफोर्मेशन के अंदर में आपको अपनी खुद की डीटेल्स देनी होती है अडेन्टी सेंटिफिकेशन के अंदर में अधार का पैन कार्ड अपलोड करना होता है लेकिन आपको इस इंफोर्मेशन के लिए बता दे आपको यहां पर सिर्फ और साथ दिन का लोन दिया जा रहा है ऐसे में इस तरह का अपलिकेशन के उपर बिल्कुल भी लॅण आपलाई नहीं करियेगा क्यूकि इस तरह का अपलिकेशन के उपर लोन अपलाई करते हैं और लोन ले भी लेते हैं तो कॉल करके आपको हरास्منٹ करी जाएगी दोसो ऐसे में लोगों को डिमांड थी वाई इस application का review करने के लिए क्या हमें इस application के अंदर loan apply कर सकते हैं या फिर नहीं तो वो चीज़े मैंने आपको यहाँ पर बता दिया कि इस तरह का application के उपर बिल्कुल भी loan apply ना करे loan क्यू application का नाम है और उस application के अंदर में देख सकते हैं कि बहुत सारे loan application आपको देखने को मिल जाएंगे same funda है same structure है same form fill up करने के option आपको देखने को बिलेंगे हर एक application के अंदर में जाएंगे 2000 रुपए का loan ही आपको बिलेगा वो भी 1240 रुपए आपके bank खाते में प्रांसफर होने वाले है ये चीज़े आप यहाँ पर देख सकते हैं one by one करके आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं आपको दिखाने कोजिस कर रहा हूँ कि सारे application के अंदर में same funda है ठीक है इंट्रेस सिर्फ 14 रुपए लिए जोर है हर एक application के अंदर में जैसा कि आप देख सकते हैं 2000 का loan होगी 2014 रुपए आपको loan कर रिपेमेंट करना होगा अगर आप loan ले लेलते हैं तो और 1240 रुपए आपके bank खाते में प्रांसफर होने वाले है ठीक है तो भाई आपको यहाँ पर 100% loan तो मिल जाएंगे लेकिन loan को कैसे आप भुगदान करेंगे साथ दिन कोई बाद वो चीज़े आपको बड़ डिपेंट करती है तो दोस्तों उम्मेद करते हैं यह information आपको काफी पसंद आगे होगी तो वीडियो को like and share जरू करेगा कि कुछ चैनल को पर maximum वीडियो लाइव देट प्रोवर्मन के स्वाथ हमेशा वीडियो मैं लाते रहता हूँ